बोल सकते हैं किसी एक ऐसा दिन था मेरा जिस दिन मैं वचन पढ़के मेडिटेट कर रही थी और मैं सोच रही थी उस वक्त मेरे मन में पहितरात्मा ने होली स्पिरिट ने एक जबर्दस्त रवलेशन दिया या बोल सकते हैं प्रकाशन दिया तो मुझे होले स्पिरिट ने बोला श्विता वाट इस दा डिफरेंस बिट्वें वाशिंग मशीन वास्ट क्लोथ है ना वाशिंग मशीन से धोया हुआ कपड़ा और हाथ से धोय हो सकते हैं और हेंट वाले में टाइम लगता है अपने हिसाब से मैंने तरक भी तरक लगा रही थी पर मुझे एक बात, एक टिप मुझे Holy Spirit ने समझाई और वो सचमुच जबर्दस्त थी तो मुझे Holy Spirit बताते हैं कि washing machine जो होता है वो एक प्रकार का mass prayer होता है जो हम संगती करके करते हैं, हम चर्च में जाके करते हैं, है की नहीं? हम चर्च में जाकर के संगती करते हैं, mass prayer करते हैं मिल के सब कुछ prayer वे गरे करते हैं तो वो होता है washing machine cloth washing ठीक है हाथ से धोने वाला तो हम लोग mostly हाथ से कपड़े कब धोते हैं सुचने वाली बात है तो Holy Spirit मुझे समझने में मदद किया कि जब कपड़े हमारे जब गंदे कम रहते हैं या ज़र्णल जासे स्वयट हो गया पसीना सा हो गया तो हम क्या करते हैं washing machine में डाल देते हैं वो अपना घुपता है गुंता है साफ कर लेता है पर जिस पाटिकुलर जिस कर लो मेडिटेशन टाइम है तो मास प्रेयर जरूरी है क्योंकि आपका जनरल जो उसको साफ करने मदत करता हैं लेकिन कुछ गंदगी पर्टिकुलर एरिया में सिर्फ आपको पता होता है वह चर्च नहीं जानता ना आपका पास्टर जानता Gmail जानते हो ना आपके लोग जानते हैं प्र कुछ पाप आप आपके अंदर खुद आप जानते हो उसको आपको गंदा होता उसको साप करने वाला तो चर्च भी बहुत important है, mass prayer attend करना भी उतना ही important है और उतना ही important आपका personal prayer है जो आपके अंदर के खुद के पाप को clean करने में help करता है, तो यही है difference, washing machine की धुलाई का और हाथ की धुलाई का तो मेरे कपड़ा ready हो गया है, मैं जाती हूँ धोती हूँ और सुखाती हूँ आप भी अपना personal life की गंदगी को धोईए और जाके सुखाईए और representable बनाईए